आज हम बताने जा रहे हैं जस्टिस मेहर चंद के बारे में जस्टिस मेहर चंद का जन्म 23 दिसंबर 1889 को पंजाब परांत के कांगडा में हुआ था जो की अब हिमाचल परदेश में है अजादी के पहले वे पंजाब हाई कोट के नियाधिस नियुक्त हुए भारत पाकिस्तान बटवारा के दोरान रेड क्लिफ कमिशन के वे सदस्य भी रह चुके थे और पंजाब के सिमा के निकट गुरुदासपूर जीले को भारत में मिलाने में अहम भूमिका निभाई 15 अक्टूबर 1947 को वे जम्मु कस्मीर के प्रधान मंत्री नियुक्त हुए उस दोरान जम्मु कस्मीर के राजा हरी सिंग को जम्मु कस्मीर को भारत में बिले के लिए बहुत कोशिस किये तब जाकर हरी सिंग राजी हुए 1954 में वे सुप्रीम कोट के तिसरे चीफ जस्टिस बने 5 अप्रेल 1916 को उनका निधन हो गया थैंक यू